राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। चलिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही बढ़िया namkeen की रेसिपी। हम इसको दाल सेल बोलते हैं और शादी से पहले मैं इसको अपने घर पे बहुत ज़्यादा बनाती थी, मतलब पापा जी बनाते थे हमारे घर पे, तो मैंने उन्हीं से इसको सीखा हुआ है। तो मुझे तो इसका फुल मेजरमेंट पता है और यहाँ पे मैं करीब इसको एक साल के बाद बना रही हूँ, बहुत अच्छी बनती है। जैसे मैंने बर्तन ले लिया ना, इसमें हमें ये आटा गूंदना है। तो यहाँ पे ये मैं बारीक वाला बेसन ले रही हूँ। बर्तन में पहले मैंने नीचे दो तीन चम्मच के जितना ना ये रिफाइंड ऑयल डाल लिया था। आप सरसों का तेल भी डाल सकते हैं, जिससे कि बेसन नीचे चिपके ना, चिपक जाता है ना जब इसका आटा बनाएंगे। और बस ये यहाँ पे मैंने बेसन डाल लिया है, करीब दो सौ ढाई सौ ग्राम के जितना मैंने बेसन डाला है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा बस क्या डाला है, नमक डाला है, थोड़ा सा हींग डाल लिया है और इसमें दो तीन चम्मच के जितना रिफाइंड ऑयल ऊपर डाल लिया है। कहने का मतलब ये है, अगर मैं आपको मेज़रमेंट बताऊँ ना, तो जैसे आप एक किलो बेसन ले रहे हैं ना, बारीक वाला फाइन बेसन लेना है, उसमें करीब सौ से सवा सौ ग्राम के जितना ऑयल चला जाता है। यहाँ पे हमें घी का इस्तेमाल नहीं करना है, चाहे आप रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर ले या फिर आप सरसों के तेल का इस्तेमाल कर ले। सरसों का तेल ज़्यादा अच्छा रहता है वैसे इसमें। और हमें क्या करना है, बस इसको इकट्ठा सा कर लेना है, मतलब बहुत ही अच्छे से तरीके से मसल मसल से इसको गूंथना नहीं है, एकदम सॉफ्ट सा और थोड़ा सा ना पतला सा, जैसे हम रोटी चपाती का आटा लगाते हैं ना, उससे थोड़ा सा पतला सा ये डो लगा के तैयार कर लेना है, बस इकट्ठा सा कर लेना है। बेसन है ना हाथ पे बहुत बुरी तरीके से चिपकता है, पर कोई बात नहीं है, अच्छे से छुटा देते हैं। चलिए यहाँ पे हम ये एक पैन रख देते हैं। अब हम इसमें ना दाल सेल बनानी शुरू कर देंगे। और ये जो मैंने बेसन का आटा गूंदा है ना, इसको दो चार मिनट का टाइम दे देते हैं, ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है सरसों का तेल। तो हम ज़्यादा करके क्या करते हैं ना, अपने सारे पकवान सरसों के तेल में ही बनाते हैं। आप चाहे तो इसको रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, बस घी में ना बनाइएगा, नहीं तो घी ना ठंडा होने के बाद चिपक जाता है इन पे। चलिए, मेरे पास तो ये एक मशीन लाई हुई है, मैंने काफ़ी साल पहले मैं लेके आई थी, जब मैंने अपना cooking channel शुरू किया था। तो बहुत सारे मेरे पास कुकिंग के सामान हैं, धीरे धीरे आपके सामने आते जा रहे हैं। इसके जो ये तवे होते हैं ना, तो ये एक बहुत बारीक वाला है, एक मीडियम वाला है, एक मोटे वाला है। तो मैं सोच रही हूँ यहाँ पे थोड़ी सी मोटी namkeen बनाना। चलिए, तो यहाँ पे मैंने मोटे वाला तवा ही ले लिया है। और सबसे पहले इस मशीन को हम अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं तेल से, नहीं तो क्या होगा, ये जो बेसन है ना, ये बहुत बुरी तरीके से चिपक जाता है। और ये बेसन हम उठाएंगे, दोबारा से इसको गूँथना नहीं है, कुछ भी नहीं करना है। और बस इस तरीके से चम्मच से या फिर हाथ से, जैसे भी आप कंफर्टेबल हो, इस मशीन के अंदर अच्छे से डाल देते हैं। अच्छे से हम दबा दबा के डालेंगे। तो चलिए, इसमें मैंने ये बेसन तो डाल दिया है और अब हमें क्या करना है, इसको हम कवर कर देते हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, शुरू में लगा रही हूँ मैं मोटे वाला तवा जी, बिल्कुल ऐसी जैसी नॉर्मली मोटे वाली आपने दाल सेल देखी होगी ना, आती है मार्केट में, ठेली वगैरह पे भी रखी रहती है, लेकिन ये तो घर पे बन रही है ना, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी है और बहुत ज़्यादा पौष्टिक भी है, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। जैसे मैंने यहाँ पे हींग डाला है ना, हींग आप कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जितना हींग डालेंगे ना इतना ही ज़्यादा फ्लेवर आएगा इसमें हींग का, बहुत टेस्टी लगती है। मैंने थोड़ा ज़्यादा ही डाला था। जैसे कि हमारा ये तेल ना बहुत ही अच्छे से गर्म होना चाहिए, मतलब ठंडा नहीं होना चाहिए, बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। और इस तरीके से ये दाल सेल यहाँ पे हम तोड़ देते हैं। अच्छा, मैं आपको बता दूँ, अगर आपके पास ये मशीन नहीं है ना तो पूरियाँ उतारने की नॉर्मल पौनी होती है ना हमारे पास, हम तो जलर बोलते हैं उसको, उसमें बहुत सारे छेद से छेद से होते हैं, आप उस पर भी तोड़ सकते हो। फिलहाल ना मुझे थोड़ी सी जल्दी थी तो मैंने आपको वो प्रोसेस दिखाया नहीं है और मैंने तो केवल मशीन से ही बनाई थी। जब ये सीख सी जाए ना, थोड़ी सी कैड़ी कैड़ी सी हो जाए, तो इसको क्या करना है, आपको पलट देना है। मैंने पीछे इसकी चिमटा लगा दिया था और तब इसको पलटा है, नहीं तो क्या होता है ना एकदम तेल में गिर जाती है, उससे छींटे भी लग जाते हैं। अब ये जो बचा हुआ मेरा घोल था, मतलब जो आटा बच रहा था, इसको वापस से मैंने इस मशीन में डाल लिया है और इस बारी मैंने यहाँ पे ये बारीक वाला तवा लगा लिया है। मतलब ये बहुत बारीक नहीं है और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है, जो नॉर्मल से साइज़ की, मीडियम से साइज़ की जो हमारी भजिया या नमकीन होती है ना, जो दाल सेल होती है, वो ज़्यादा अच्छी लगती है वैसे मुझे। चलिए, वैसे ये भी अच्छी बनी है, वो भी अच्छी ही बनेगी। जब ये अच्छी सी क्रिस्पी हो जाए, सारा कलर गोल्डन गोल्डन सा दिखाई देने लगे, तो बस इसको हम निकाल लेंगे। अच्छा, मैं भूल गई हूँ आपको बताना, जैसे मैंने इसका ये आटा लगाया था ना, इसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी भी डाली थी। हल्दी की जगह आप जो हमारा येलो वाला लड्डू वाला फूड कलर आता है ना, बस एक या दो पिंच के जितना वो भी डाल सकते हैं। इससे आपकी दाल सेल का कलर ना बहुत ही अच्छा आएगा, मार्केट से बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। वैसे भी नमकीन मार्केट से अच्छी ही बनने जा रही है, क्योंकि हम इसको घर पे बना रहे हैं ना, शुद्ध और एकदम हाइजीनिक तरीके से, और घर के सारे सामान इस्तेमाल भी कर रहे हैं। मार्केट में क्या करते हैं ना, कितनी बार जो बचा हुआ ऑयल होता है, जैसे घी वगैरह कुछ भी चीज़ें वे बनाते हैं ना, जिसको हम डढेल बोलते हैं, मतलब वो मिला देते हैं, तो साफ़ सफाई का इतना मतलब रहता नहीं है, और ऊपर से वो क्वांटिटी भी ज़्यादा बनाते हैं। एक तरीके से उनकी गलती भी नहीं है, उन्हें तो केवल बिजनेस करना है, बट हमें तो अपने घर के लिए बनानी है ना। तो चलिए, यहाँ पे मैंने दूसरे वाला बैच भी बना के तैयार कर लिया। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, मतलब देखने में ना ये वाला जो मीडियम वाला साइज होता है ना दाल सेल का, ये कुछ ज़्यादा सा अच्छा लगता है, और जो वो मोटे वाला होता है वो एक गठिया नमकीन की तरीके से लगता है, थोड़ा सा मतलब मोटा मोटा सा लगता है। बारीक वाला नॉर्मली सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आ जाता है। इसको ही हम मतलब इसको हम हल्का सा ही ठंडा हो जाने देंगे और फिर ना मैं इसको आपको तोड़ के दिखाऊंगी। तो जब इस तरीके की चीज़ें हम अपने घर पे बनाते हैं ना, तो बच्चे दुकान की चीज़ों को खाने से खुद पे खुद ही मना कर देते हैं, क्योंकि घर की चीज़ों में टेस्ट भी होता है और हाइजीनिक तरीके से भी बनी होती है और बच्चों को काफ़ी ना पसंद भी आती है। तो मैं तो ऐसे ही करती हूँ। अगर इतनी नमकीन हम बाज़ार से लेके आए ना, तो करीब सौ से दो सौ रुपये आराम से देने पड़ जाते हैं वहाँ पर। और किसी ब्रांड का नाम लेके आ जाए, मान लिया हल्दीराम है, बीकानेर है, या जितने भी ब्रांड है, तब तो उसमें केवल हवा ही हवा <laughs> मिलेगी, चीज़ें तो मिलेगी नहीं, मतलब पैक के अंदर आती है।
उनमें मतलब क्या बोलूँ, तीन चौथाई तो हवा ही भरी रहती है, बस एक चौथाई उसमें सामान मिलता है खाने के लिए, ऐसा होता है ना। चलिए कोई बात नहीं, जब हम इसको घर पे बना सकते हैं तो घर पे आसानी से आप बना के आप इसको किसी भी कांच के कंटेनर में या फिर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख ले तो ये तो कई महीने भी ख़राब नहीं होती है, क्योंकि इसमें मॉइस्चर वगैरह तो है नहीं। बिल्कुल सॉफ्ट, खस्ता और कुरकुरी ये नमकीन बन के तैयार हुई है। आपने देखा होगा ना, जैसे मैं इसको तोड़ रही हूँ तो ये बहुत ही आसानी से टूट भी रही है। देखिए, तो आप किसी भी हिसाब से रख सकते हैं, मतलब इतना बारीक करना चाहे छोटे छोटे टुकड़ों में कर सकते हैं, या इससे बड़ी रखना चाहे रख सकते हैं, पूरा का पूरा घेरा रखना चाहे रख सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया नमकीन बनके तैयार हो चुकी है। इस नमकीन को आप एक बार बना के रख लें, जब भी कभी आपका मन करे आप खा लें, आपके बच्चों का मन करे अपने बच्चों को दे दें, या फिर कोई गेस्ट आए ना, आप गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं। कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि आपने इसको घर पे बना के तैयार किया है। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊँ, अगर आप चाहते हैं ना, जैसे हमने यहाँ पे बेसन बेसन डाला है और आपके पास बेसन कम है तो आप इसमें ना थोड़ी सी मैदा भी लगा सकते हैं या फिर थोड़ा बहुत आटा भी लगा सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। नॉर्मली मार्केट में तो सब इसी तरीके से करते हैं, बट मैंने तो यहाँ पे कुछ भी नहीं डाला हुआ है। देखिए, ये है हमारे मीडियम से साइज़ की नमकीन, बिल्कुल मार्केट के जैसी लग रही है। राधे राधे दोस्तों, फिर मिलती हूँ।